तो कैसे हो मेरे दोस्तों, ठीक हो? तो कुछ मीठा खाने का मन है तो चलिए बनाते हैं बिना शक्कर की देसी खीर, वो भी गुड़ से। इतनी टेस्टी कि हमारी खीर फटेगी भी नहीं और स्वाद में शक्कर की खीर से भी टेस्टी लगेगी। तो इसके लिए मैंने लिया है करीब दूध, आधा लीटर दूध है, इसमें मैंने एक पाव पानी ऐड किया है और सौ ग्राम मैंने चावल लिया है। इसको आधे घंटे के लिए धो के भिगा के रख दिए थे। जब चावल हमारा फूल जाएगा तो इसको हाथ से हम अच्छे से मल देंगे इस तरीके से, तो हमारा चावल अच्छे टुकड़े में हो जाएगा। तो इस तरीके से मलना है। इसके बाद दूध जब हमारा बॉयल होने लगेगा तो हम चावल को ऐड करेंगे और चावल को ऐड करने के बाद इसको चला के अच्छे से हमको पकाना है मीडियम फ्लेम में। तो चावल हमारा अच्छे से पक जाना चाहिए। तो देखिए हमारा चावल पक रहा है और एकदम सॉफ्ट होना चाहिए। तो चलिए चावल पक रहा है तब तक हम लिए हैं देसी गुड़ 200 ग्राम, इसको गर्म पानी में ऐड कर दी हूँ। गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। देखिए पक गया है चाशनी जैसा, तो इसको हम गैस को बंद कर दी हूँ। तो हमारा देखिए चावल पक चुका है। तो इसको इस तरह से मलेंगे, चावल एकदम पक जाना चाहिए, तब इसमें हम चाशनी ऐड करेंगे गुड़ की। तो चलिए चाशनी हम गुड़ की ऐड करते हैं। अगर गुड़ में कचरा हो तो इसको छन्नी छान सकते हैं। तो हमारा गुड़ एकदम फ्रेश था, अच्छा, तो इसको हमने ऐड कर दिया है और अच्छे से चला के करीब इसमें दो तीन मिनट और हमें पकाना, ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमारा चावल पका हुआ है तो अच्छे से मिल जाना चाहिए। इसके लिए हम थोड़ा इसको दो मिनट के लिए पकाएंगे। तो देखिए अच्छे से हमारी खीर पक चुकी है। तो ड्राई फ्रूट में आपको जो पसंद सब ऐड कर सकते हैं। तो मैंने सिर्फ ये ऐड किया है बादाम। तो इसको भी हम एक मिनट के चलाते हुए पकाएंगे और देखिए हमारी खीर बन के रेडी हो चुकी है। देसी खीर है, तो इस ज़रूर देसी खीर ट्राई करिए। तो देखिए इसको मैं सर्व करती हूँ। आप जिस तरीके से करना चाहें कर सकते हैं। ऊपर से मैं थोड़ा सा बादाम ड्राई फ्रूट में ऐड करूँगी और ये खीर खा लेंगे आप ना तो इसके स्वाद बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो वीडियो आप देख ही यहाँ तक, अगर पसंद आएगा तो लाइक भी करिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा।